हेलो दोस्तो मैं विकास आज सभी का हमाय चनल में स्वागत है आज का वीडियो है 32 इंच का LED TV जिसमें पैनल का प्रावलम है तो इसमें यह प्रावलम है कि यह चलते चलते 15-20 सिकंड यह चलेगा उसके बाद यह फ्रेज हो जाएगा इस तरह से आप देख सकते हैं फ्रेज हो और मेनू का भी प्रेस कर रहा हूं तो भी यहां पर कोई एफेक्ट ने दिख रहा है तो यहां पर देख सकते हैं इस तरह से हारजंटल लाइन देने लगता है तो इस प्रावलम को आप किस तरह से ठीक कर सकते हैं यह जाने के लिए वीडियो को लास्त तक जोर दखें तो लिए वीडियो सुरू करते हैं तो वेलकम टू माई चैनल प्रेम इलेक्ट्रोनिक्स सब्सक्राइब और प्रेस बेल आइकॉन तो हम सबसे पहले इसका पाइनल का बोल्टेज चेक करेंगे तो यहां पर देख सकते हैं टॉल बोल्ट और इसके आउटपूट पे देखते है इस फ्यूज के और पूटपूट पे तो यहां पर भी 12 बोल्ट हमको मिल रहा है उसके बाद हम देख लेकते हैं इसका वीजी एच तो यहां पर देख सकते हैं 29.9 बोल्ट और वी आफ यानि की वीजील जो की मानट में 7.9 बोल्ट और यहां पर वीकॉम जो की 7.2 बोल्ट और यहां पर देख सकते हैं VDD जो की 3.3 बोल्ट यह भी ओके हैं और यहां पर ABDD देखते हैं तो यहां पर देख सकते हैं 16.1 बोल्ट यह भी बिल्कुल ओके हैं उसके बाद हम यहां पर आ जाते हैं इसका गामा बोल्टेज चेक कर लेंगे तो यहां पर आपको ABDD से जो बो वही बोल्टेज यहाँ भी मिलेगा और यह है एक एक या दो बोल्ट के अप्रोक्स हर एक पॉइंट पे कम होता जाएगा तो इस तरह से आपको यह है एक कर लेना है कि कहां पर हमारा बोल्टेज़ डॉप हो रहा है उसके बाद यहां पर हम लेवल सिप्टर आईसे पर आ जाते हैं तो इस लेवल सिप्टर पर यहां पर आपको CLK 123456 पॉइंट यहां पर मिल जाएगा जो कि पैनल पर यहां से CLK बोल्टेज जाता है CLK पॉल्स जाता है तो यहां पर देख सकते हैं 6 बोल्ट यहां पर मिल जा है और यह अप डाउन होगा यानि कि यह कभी माइनस में होगा कभी प्लस में होगा ऐसा यह एफेक्चूट होता रहेगा जिस तरह से आपका पैनल पर पिक्चर बनेगा उसी प्रकास पर बोल्टेज भी आपको देखने को मिलेगा तो यहां पर देख सकते हैं माइनस मिल दा है और यहां पर प्लस मिल दा था फिर कुछ टाइम चलने बाद यह माइनस में हो गया यानि कि यह पैनल हमारा प्रिज हो गया है इसलिए यहां पर माइनस बोल्टेज हो गया है तो एक बार हम इसमे continuity check करेंगे कि हमारा sorting तो नहीं है तो यहाँ पे देख सकते हैं ऐसे ऐसे आपको हर एक point में check कर लेना है तो यहाँ पे हमको कोई भी sorting नहीं मिला और जो यहाँ पे हमको sorting मिला 5 और 6 नमर पे तो यहाँ पे देख सकते हैं CLK 5 और 6 नमर तो उसका point इधर left side में और right side में यहाँ प पर आपको CLK का सारा पॉइंट यहां पर मिल जाएगा तो हमने CLK 5 का यह लाइन कट आप कर दिया है और उसके बाद हम यहां पर continuity test करते हैं तो हमने right side में CLK 5 नमबर का पॉइंट जो था उसको मैंने कटिंग करने के बाद यहां पर continuity test कर रहे हैं तो यहां पर कोई भी sorting नहीं दिख रहा है तो एक बार हम यहां पर power देखे इसमें देख लिते हैं कि कितना voltage हमको मिल रहा है तो यहां पर देख सकते हैं फर्स पर 7.16 बोल्ट जो की अपडाउन हो रहा है तो आप हमसे टेलेग्राम इंस्टाग्राम फेस्बुक से भी जोईण हो सकते हैं लिंक मेंने discussion में दिया हुआ है तो अब हम यहां पर 5 नमर पर चेक करते हैं तो यहां पर देख सकते हैं यहां पे भी आप डाउन हो रहा है तो यानि कि यह जो लेवल सिप्टर आईसी था विल्कुल ओके कंडिशन में वर्क कर रहा है और हमने इस टीवी को 10 से 15 मिनट चला के देखा उसके बाद ही यह वीडियो बनाया जो कि यह प्रॉलम अब सौल हो चुका है तो ऐसे ही ट्रिक के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहें लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें लास्ट तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद थैंकि दोस्तों